Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं IDFC FIRST BANK share के ऊपर, साथ ही साथ आईडीएफसी के ऊपर, और साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे TV18 broadcast और NETWORK18 share के ऊपर भी। इन डिटेल में बात करेंगे। इंपॉर्टेंट मर्जर का न्यूज़ आ चुका है तो पहले उसके ऊपर बात करेंगे, स्वैपिंग रेशियो क्या होने वाला है उसके ऊपर बात करेंगे, और फिर हम लोग टेक्निकली लेवल्स के ऊपर भी बात करने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो जाए। चलिए अब आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं, अगर अभी तक आप लोगों ने Twitter या फिर टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लाइव मार्केट में अपडेट्स, साथ ही साथ जो है निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर एनालिसिस, किसी भी स्टॉक में अगर एक अच्छा चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है तो वो भी आपको अपडेट मिलता है। और अगर आपको एग्जैक्ट लेवल्स चाहिए, स्टॉप लॉस चाहिए, टारगेट चाहिए, ओनली आपको एग्जीक्यूट करना है, तो फिर उसके लिए आप प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और आपके लिए एक और खुशखबरी है, जो अभी 30% का यहाँ पे ऑफ चल रहा है, तो अगर आप इस वीकेंड में ज्वाइन करते हैं तो आपको 30% का एक बहुत ही बढ़िया छूट मिलने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहाँ पे जाके कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। IDFC FIRST BANK के शेयर के ऊपर अगर बात करेंगे तो इस पूरे वीक में स्टॉक जो है 1.4% के तेजी के साथ क्लोज दिया है। लास्ट वन मंथ में जरूर स्टॉक ने निगेटिव रिटर्न दिया है, बट लास्ट वन ईयर में स्टॉक ने 15.8% का एक नॉमिनल रिटर्न दिया है। अब यहाँ पे जो एक न्यूज का सभी को काफी दिनों से इंतजार था वो न्यूज आ चुका है। यहाँ पे जो है आईडीएफसी बैंक जो है आपको मर्ज होगा आईडीएफसी लिमिटेड के साथ, यानी कि जो है आपको आईडीएफसी लिमिटेड में अगर आपका शेयर है तो फिर वहां उसके जगह पे आपको मिलेगा IDFC FIRST BANK का शेयर। ये मर्जिंग रेशियो क्या होने वाला है, ये मर्जिंग रेशियो जो है आपको होगा 155 का, यानी कि अगर आपके पास 100 शेयर है आईडीएफसी में तो फिर उसके जगह पे आपको 155 शेयर जो है मिलने वाला है। तो यहाँ पे एक चीज मैं जरूर आप लोगों को बोलूंगा, जो अगर आपके पास 50 शेयर है, 60 शेयर है, 70 शेयर है, तो या तो उसको आप 100 में कन्वर्ट कर दीजिए, यानी कि एक्स्ट्रा शेयर बाय करके 100 शेयर आईडीएफसी लिमिटेड को जो है आप कंप्लीट कर दीजिए, जिससे कि जिस दिन मर्जर होगा, जिस दिन स्वैपिंग होगा, उस दिन आपको 150 शेयर जो है IDFC FIRST BANK का क्रेडिट हो जाएगा। इन केस अगर आप यहाँ पे ये नहीं करना चाहते हैं तो बेटर होगा आप क्लियरली जो है एग्जिट कर जाए और जो है फ्रेश बाइंग आप IDFC FIRST BANK का कर सकते हैं। ये चीज ध्यान रखना बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि सपोज अगर आपके पास 50 शेयर है तो 155 का आधा आपको मिलेगा 70।
77.5 का। अब 77.5 तो आपको मिलने से रहा तो वो 70 शेयर 77 शेयर मिलेगा, वहां पे जो है आपको एक शेयर का लॉस हो जाएगा। तो इन सभी केस में जो है आपको उस हिसाब से अपने पोर्टफोलियो को मेंटेन करना है जिससे कि स्वैपिंग इजीली हो जाए। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। चलिए अब बात कर लेते हैं आगे लेवल्स के ऊपर। अगर हम लोग लेवल्स के ऊपर बात करेंगे तो स्टॉक में क्या करना चाहिए। IDFC FIRST BANK के शेयर में अगर देखेंगे तो स्टॉक ने एक अच्छा बढ़िया ब्रेकआउट दिया था। स्टॉक ने अपने ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट दिया, एक जबरदस्त ब्रेकआउट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला। उसके बाद से लगातार जो है स्टॉक इस ब्रेकआउट जोन को लगातार रीटेस्ट कर रहा है। अभी जो है बिल्कुल ब्रेकआउट जोन पे स्टॉक जो है यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, तो बेटर होगा थोड़ा सा और हम लोगों को वेट करना चाहिए। हम लोगों को फ्रेश बाइंग का अपॉर्चुनिटी कब मिलेगा? जब स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलना स्टार्ट करेगा। यहाँ पे अगर देखेंगे तो एक अच्छा गिरावट हो चुका है, स्टॉक ने डबल बॉटम का फॉर्मेशन कर लिया है। अब अगर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो फिर एक अच्छा तेजी देखने को मिलेगा। अगर ब्रेकआउट नहीं होता है तो यहाँ पे वेट करना होगा, क्योंकि काफी स्वीट स्पॉट है। ब्रेकआउट आपको हुआ ऑल टाइम हाई का, रीटेस्ट कर रहा है उस जोन को, लगातार रीटेस्ट कर रहा है, बट यहाँ पे जो है कंफर्मेशन कब आएगा, जो वापस से ट्रेंड चेंज हो रहा है, ये कंफर्मेशन आएगा जब स्टॉक का जो है ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होगा। तो इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट होने का वेट कीजिए। हो सकता है ट्यूसडे के सेशन में जो है यहाँ पे गैप अप ओपनिंग भी देखने को मिले, तो यहाँ पे जो है हम लोग वेट कर सकते हैं। मंडे के सेशन क्लोज है मार्केट जो है, क्योंकि मुंबई में इलेक्शन है तो इलेक्शन की वजह से जो है मंडे का मंडे को मार्केट क्लोज है। चलिए बात कर लेते हैं अब हम लोग दूसरे स्टॉक के ऊपर। दूसरा स्टॉक है TV18 broadcast. TV18 broadcast के शेयर में क्या करना चाहिए? स्टॉक में अगर देखेंगे तो स्टॉक ने एक अच्छा हाई लगाया था 2022 में 80 रुपीज से ऊपर का, 82.6 का। उसके बाद एक जबरदस्त गिरावट हुआ, वापस से स्टॉक ने यहाँ पे हाई लगाया 68.7 का। अगेन जो है यहाँ पे हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रहा है। स्टॉक मोर और लेस जो है लगातार स्ट्रगल करता हुआ दिख रहा है, तो इस स्टॉक में क्या करना चाहिए? देखिए सबसे पहले अगर मंथली चार्ट के ऊपर देखेंगे तो स्टॉक जो है काफी टाइम से इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। फिफ्टीन रुपीज डाउन साइड में सपोर्ट ले रहा है फोर्टीन फिफ्टीन के लेवल पे, और अप साइड में स्टॉक जो है सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव के लेवल पे रेसिस्टेंस ले रहा है। तो यहाँ पे अभी हम लोगों को वेट करना होगा। अगर आपको इस स्टॉक में बड़ा पैसा बनाना है, इस स्टॉक में अगर आपको बड़ा पैसा बनाना है तो आपके पास दो अपॉर्चुनिटी है। जब स्टॉक नीचे की साइड में और रिट्रेस बैक करता है तो थर्टी, थर्टी फाइव, फोर्टी इन सभी लेवल्स के पे जो है बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर तक अगर जाएगा 70 के लेवल तक वापस से तो आपको 100% का प्रॉफिट मिल जाएगा, और अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट करता है तो और भी ज़बरदस्त प्रॉफिट मिल जाएगा। या फिर आप यहाँ पे कंप्लीट अवॉइड करेंगे इस रेंज को और वेट करेंगे यहाँ पे ब्रेकआउट करके क्लोज देने का मंथली चार्ट पे। एक बार मंथली चार्ट पे स्टॉक जो है इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर जाता है, 77 78 के लेवल के ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो फिर हम लोगों को इमीडिएटली 115 और उसके ऊपर जो है फिर 200 का भी लेवल देखने को मिल सकता है। तो इस इन सभी लेवल्स को जो है आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आप होल्ड कर सकते हैं, बट स्टॉक रिटर्न देने में टाइम लगाएगा। इमीडिएट आप अगर एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो इमीडिएट जो है यहाँ पे आपको रिटर्न मिलने वाला नहीं है। बात करेंगे NETWORK18 शेयर के ऊपर। NETWORK18 के शेयर में देखेंगे तो एक अच्छा ब्रेकआउट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला। स्टॉक ने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया, बट इस ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में वापस से हम लोगों को एक हायर लोअर हाई का फॉर्मेशन देखने को मिला, एक ब्रेकडाउन हुआ और स्टॉक जो है लगातार अपने निचले स्तर पे ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक में अगर देखेंगे तो जिस लेवल से स्टॉक ने मोमेंटम करना स्टार्ट किया था ऑलमोस्ट सेम सिमिलर लेवल को स्टॉक यहाँ पे रिटेस्ट कर रहा है। यहाँ पे अभी ट्रेंड चेंज का कोई भी साइन देखने को मिल रहा नहीं मिल रहा है, क्योंकि ट्रेंड चेंज होगा तो ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करना पड़ेगा। वेट कर लीजिए इस ब्रेकआउट के, इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट का। जब तक स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलना स्टार्ट नहीं होता है स्टॉक में आपको तेजी देखने को नहीं मिलेगा। तो बेटर होगा हम लोग यहाँ पे वेट करेंगे, थोड़ा सा और स्टॉक समय ले सकता है, लेकिन एक बार जब ट्रेंड लाइन का यहाँ पे ब्रेकआउट होगा उसके बाद ही इस स्टॉक में आपको वापस से 100 फिर 120, 130 ये सभी लेवल्स देखने को मिल सकता है। तो I hope आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, जरूर करें।